हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? आशा करते हैं आप सब लोग काफ़ी अच्छे होंगे। आज हमारा tense का ये सेकंड लेक्चर है। tense के फर्स्ट लेक्चर में हम लोगों ने क्या पढ़ा था, तो आइए हम आपको एक बार रिमाइंड करवाते चलें। tense के फर्स्ट लेक्चर में हमने आपको पढ़ाया था how to identify tense and voice, यानी कि tense के फर्स्ट लेक्चर में हमने आपको पढ़ाया था कि यदि आपको कहीं भी कोई भी सेंटेंस गिवन हो, चाहे वो छोटा सा सिंपल सा सेंटेंस गिवन हो या कोई बड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड सेंटेंस ही गिवन हो, तो आप उस सेंटेंस के tense को कैसे पहचानेंगे। और हमने आपको पिछले क्लास में ये भी बताया था कि आपको दो जगहों पे प्रॉब्लम होता है। tense में वॉइस को जब मिक्स कर दिया जाता है तो आप उसका tense पहचान नहीं पाते। यहाँ पे हम लोगों को उस गिवन सेंटेंस का tense पहचानने में दिक्कत जाती है, ठीक है। तो इसके रिगार्डिंग हमने काफ़ी डिटेल में आपको पिछले क्लास में पढ़ाया था, अर्थात tense के फर्स्ट लेक्चर में हमने आपको काफ़ी डिटेल में इसकी चर्चा करके आ, आ, इसका कॉन्सेप्ट हमने आपको समझाया था, ठीक है। और फिर उन सारे कॉन्सेप्ट पर बेस्ड ढेर सारे आपके एसएससी प्रीवियस ईयर और प्रीवियस ईयर में भी रिसेंट ईयर में, जैसे 2020 का जो एसएससी एग्जाम हुआ SSC CHSL और सीजीएल का, ठीक है, जो 2021 में कंडक्ट हुआ था, उनके कुछ पेपर के माध्यम से, उनके कुछ क्वेश्चन के माध्यम से हमने आपको tense को आइडेंटिफाई करना सिखाया था, ठीक है। ये अलग बात है कि उसमें लिखा हुआ नहीं था, क्वेश्चन के नीचे लिखा हुआ नहीं था कि ये किस एग्जाम में किस साल पूछा गया था, ठीक है। अब आज हमारा tense का सेकंड लेक्चर है। हमने जब आपको tense पढ़ाना शुरू किया था तो tense के फर्स्ट लेक्चर में भी हमने आपको बताया था कि हम लोग tense एकदम वेरी बिगिनिंग से पढ़ना शुरू करेंगे, एकदम बेसिक से पढ़ना शुरू करेंगे, इतने बेसिक से पढ़ना शुरू करेंगे कि जितना शायद ही कोई उतना नीचे जाके पढ़ा पाए, ठीक है। तो इतने नीचे से हम लोगों ने शुरुआत की थी, अर्थात एकदम जीरो लेवल से, ठीक है। और इस तरीके से हमने आपको पढ़ाया था कि आपका मीडियम चाहे english रहा हो या हिंदी रहा हो एकेडमिक में, अर्थात आपकी english अच्छी रही हो तो भी आपके लिए बेनिफिशियल था और वीक रही हो तो भी आपके लिए बेनिफिशियल था। तो आज tense के सेकंड लेक्चर को शुरू करने से पहले हम फिर एक बार रिपीट करते चलें कि ये जो पूरा tense का सीरीज आपका चल रहा है ये एकदम basic level से चल रहा है। आज के tense का सफ़र हम लोग शुरू करेंगे, अर्थात tense के सेकंड लेक्चर का जो सफ़र है ये हम लोग शुरू करेंगे प्रेजेंट इंडेफिनिट से। शुरू कहाँ से करेंगे तो फ्रॉम स्ट्रक्चर, फिर उसके बाद ट्रांसलेशन वाले कॉन्सेप्ट की तरफ आएंगे, फिर उसके बाद tense का जो ग्रामेटिकल कॉन्सेप्ट है जिस पर बेस्ड आपके एसएससी एग्जाम में क्वेश्चन बार बार पूछे जाते हैं, उन सबों की चर्चा हम लोग करेंगे। और साथ ही साथ आपके एसएससी प्रीवियस ईयर में और वो भी रिसेंट ईयर में, अर्थात 2019-20 वाले पेपर जो 20 और 21 में क्रमशः कंडक्ट हुए थे, उनको हम लोग लगाने का प्रयास करेंगे और लगाते हुए आगे बढ़ेंगे। ठीक है, तो एकदम आराम से समझिए, एकदम basic level से आपको समझा रहे हैं, फ्रॉम बेसिक टू एडवांस आपको ले चल रहे हैं। ठीक है, तो ऐसा शायद ही कोई बच्चा हो जिसको इस क्लास को कवर करने के बाद, इस क्लास को देखने के बाद उससे tense में कहीं कोई गलती हो। ठीक है, एकदम इतने basic level से, एकदम जीरो लेवल से आपको शुरू करके हम ऊपर तक ले चलेंगे। ठीक है, तो आइए आज के इस क्लास को आगे बढ़ाने के पहले हमने पिछले क्लास में आपको जो पढ़ाया था उसका एक ग्लिम्स दिखाते हैं। तो देखिए, पिछले क्लास में हमने ये कुछ सेंटेंसेस आपको दिखाया था और इसी के माध्यम से हमने आपको बताया था कि ये जो ऊपर वाले सेंटेंस है इसका tense तो हम सब लोग बचपन से पहचानते हैं, जानते हैं, लेकिन जैसे ही इस तरीके के क्वेश्चन आपको दिखाई देते हैं और ये सारे आपके एसएससी प्रीवियस ईयर में पूछे गए क्वेश्चंस हैं, तो इनका यदि tense आपसे पूछा जाता है तो हम में से बहुत सारे बच्चे इनके tense को आइडेंटिफाई करने में कंफ्यूज हो जाते हैं। फिर इसके बाद हमने आपको बताया था कि ये वर्ब के पांच फॉर्म होते हैं, पांचों फॉर्म का हमने विशेषता बताया था और हमने पिछले क्लास में आपको सिखाया था कि वर्ब के जो पांच फॉर्म्स होते हैं उनका यूज़ करके कैसे आप tense को और एक्टिव और पैसिव को आइडेंटिफाई करेंगे। तो फिर इसमें हमने आपको बताया था कि कुछ ऐसे वर्ब होते हैं जिनके सेकंड फॉर्म और थर्ड फॉर्म सेम होते हैं, जैसे यहाँ आपको दिख रहा है। तो हमने आपको ये भी बताया था कि आमतौर पे क्या होता है भाई, तो वर्ब का जो फर्स्ट फॉर्म होता है उसमें ईडी लगाकर वर्ब का सेकंड फॉर्म और थर्ड फॉर्म बनाया जाता है, जैसा कि आप यहाँ इंटर में देख पा रहे हैं। यहाँ पे देखिए, ये कुछ वर्ब के ऐसे फॉर्म हैं जिनका सेकंड फॉर्म और थर्ड फॉर्म दोनों अलग-अलग है। ठीक है, और ये कुछ वर्ब के ऐसे फॉर्म हैं जिनके तीनों ही फॉर्म सेम है। तो ऐसे वर्ब जिनका सेकंड फॉर्म और थर्ड फॉर्म दोनों अलग-अलग होता है उसको कहते हैं इरेगुलर वर्ब, और जिसका सेकंड फॉर्म और थर्ड फॉर्म सेम होता है उसको हम लोग क्या कहते हैं, उसको कहते हैं रेगुलर वर्ब। ठीक है, और रेगुलर इरेगुलर का यूज़ कहाँ देखने को मिलता है। फिर उनके बाद हमने आपको वर्ब के ढेर सारे कॉन्सेप्ट बताए थे जिसके माध्यम से आप tense और वॉइस को आइडेंटिफाई करते हैं, और उसके बाद यहाँ से हमने आपको क्वेश्चन लगाना शुरू किया था। इन सारे, ये सारे आपके एसएससी प्रीवियस ईयर में पूछे गए क्वेश्चन हैं और इन सारे क्वेश्चन में हमने आपको tense और वॉइस को पहचानना सिखाया था। ठीक है, और फिर देखिए यहाँ से अब हम लोग पढ़ना शुरू करेंगे। यहाँ तक हम लोग पिछले क्लास में पढ़े थे, तो अब इसके आगे बढ़ते हैं हम लोग सीधी बात करते हैं यहाँ से। अब देखिए यहाँ से हम लोगों को पढ़ना है tense का स्ट्रक्चर, और tense के स्ट्रक्चर को पढ़ने के पहले हम एक क्वेश्चन आपसे कराना चाहते थे, वो आगे हम लोग करेंगे। ठीक है, तो अभी फ़िलहाल हम लोग शुरू करते हैं यहाँ से। तो सबसे पहले हम आप सबों को अपना परिचय देते चले। मैं Ajit Kumar, faculty of English language, आपके यूट्यूब चैनल Competition Community पे आप सभी बच्चों का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। ठीक है, चलिए तो अब यहाँ से आगे बढ़ते हैं हम लोग। यदि आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को हिट करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि हमारे सारे वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचते रहें।
हमारा ये जो english का वीडियो है ये प्रत्येक मंगलवार और गुरुवार को शाम में पाँच बजे आता है, ठीक है। तो वीडियो को देखना बिल्कुल भी ना भूलें, बिल्कुल भी मिस ना करें। हम लोग मंडे टू फ्राइडे में जो कुछ भी आपको पढ़ाते हैं उन सबों का पीडीएफ नोट्स आपको फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल करवाते हैं, ठीक है, जो हमारे वेबसाइट पर अवेलेबल है। और हम लोग मंडे टू फ्राइडे में जितना भी कॉन्सेप्ट आपको पढ़ाते हैं उन सभी कॉन्सेप्ट पर बेस्ड 25 25 क्वेश्चंस के प्रैक्टिस सेट आपको अवेलेबल करवाए जाते हैं, उपलब्ध करवाए जाते हैं। कहाँ पर? तो वो भी अवेलेबल होता है हमारे, कहाँ पे? वो भी अवेलेबल होता है हमारे वेबसाइट पे, ठीक है। अब दो जगहों पे अवेलेबल है, वेबसाइट पे भी और ऐप पे भी। दोनों में से जहाँ कहीं से भी आप इसका लाभ उठाना चाहें लाभ उठा सकते हैं। एक ही कंडीशन है, आपको फ्री ऑफ कॉस्ट रजिस्टर्ड करना होता है खुद को। कैसे? जैसे मान लीजिए आप ऐप पे जाते हैं या वेबसाइट पे जाते हैं तो आपको रजिस्टर करने का एक ऑप्शन आता है, वहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर पुट करना होता है, अर्थात आपको अपना मोबाइल नंबर उसमें टाइप करना होता है। उस मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी जाता है, उस ओटीपी को जैसे ही आप उसमें पुट करते हैं दैट इज़ आपका मोबाइल नंबर वेरीफाई हो जाता है। जैसे ही आपका मोबाइल नंबर वेरीफाई हो जाता है, आप हमारे इन सारे फ्री कोर्सेज के सारे फ्री चीज़ों का यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। इसमें कहीं भी कोई भी हिडन चार्ज नहीं है। इस वीडियो को लाने का उद्देश्य, मकसद हम सबों का ये था कि हम लोग अपने देश के ऐसे सभी बच्चों की मदद कर सकें जो किसी भी कारण से आर्थिक रूप से परेशान हैं, आर्थिक रूप से कमज़ोर हैं, या कुछ ऐसे बच्चे जो शहरी क्षेत्र में आकर पढ़ाई नहीं कर सकते, या कुछ ऐसे बच्चे जिनका कुछ पेपर वीक रहा हो और एक दो पेपर के वीक होने के कारण उनका एसएससी में सिलेक्शन नहीं हो पा रहा। ऐसे इन सभी बच्चों का ज़्यादा से ज़्यादा तादाद में सिलेक्शन करवा के उनको आर्थिक रूप से सशक्त बनाया जा सके, ठीक है। चलिए तो आगे बढ़ते हैं यहाँ से हम लोग और अब चलते हैं अपने सिलेबस की तरफ। तो आज के क्लास में हम लोगों को पढ़ना है प्रेजेंट इंडेफिनिट। तो सबसे पहले जो tense होता है इसके बारे में हमने आपको बताया था पिछले क्लास में। आइए एक बार फिर हम आपको रिपीट करते चले। आज हम लोग जो tense पढ़ना शुरू कर रहे हैं तो बचपन से आप tense पढ़ते आ रहे हैं। tense आज हम पहली बार आपको नहीं पढ़ा रहे हैं, ये tense आपके लिए बिल्कुल नया नहीं है, बल्कि इस tense को आप पहले से भली भांति जानते हैं, पहचानते हैं। अब हम थोड़ा सा चर्चा करें कि ये जो tense आप बचपन से पढ़ते आ रहे हैं उसमें और अब वाले में क्या डिफरेंस आ जाता है, आप क्यों थोड़ा सा परेशान होते हुए नज़र आते हैं। आपने यहाँ पे बचपन में जो tense पढ़ा था उसमें आपने पढ़ा था कि यदि किसी हिंदी वाक्य के लास्ट में ता ते ती लगा हो, ता ते ती लगा हो, इसके साथ क्या लगा हो, है लगा हो, ठीक है, ता है, ते है, ती है, इस तरीके का यदि किसी हिंदी वाक्य के लास्ट में पाया जाए तो उसका ट्रांसलेशन हम लोग कैसे बनाते थे, तो सब्जेक्ट प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म या वर्ब की फिफ्थ फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट, इस तरीके से, ठीक है। सेंटेंस यदि पॉजिटिव हो तो, नेगेटिव हो तो डू डज का यूज़ करते थे, ठीक है। इंटरोगेटिव हो तो भी हम लोग डू डज का यूज़ करके उसका ट्रांसलेशन बनाते थे। अब देखिए यहाँ से जब आप थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं तो आपको और कुछ चीज़ें सीखने को मिली।
और क्या सीखने को मिला, इसके साथ एक वर्ड और अटैच हो गया, टाइम। तो बाद में आपको समझाया गया कि आ, अब हम लोग क्या पढ़ेंगे, तो अब हम लोग पढ़ेंगे टाइम एंड tense, ठीक है। अब आप यहाँ पे ज़रा ध्यान दीजिए, यदि आप कोई english टू हिंदी डिक्शनरी उठा के चेक करते हैं तो टाइम का मीनिंग क्या होता है, समय, ठीक है। tense का मीनिंग चेक करेंगे तो या तो काल मिलेगा या तो समय, या तो काल मिलेगा या तो समय मिलेगा। अब मान लीजिए कि काल, तो काल क्या है भाई, काल भी समय है। तो इसका हिंदी मीनिंग यदि निकाला जाए तो समय और समय या समय और काल, मतलब जरा देखिए भयानक विस्फोट नहीं हो गया, ठीक है, कि काल और काल, समय और समय आप बोले जा रहे हैं, ठीक है। तो इस तरीके का हम लोगों को नहीं समझना है। अब इन दोनों में डिफरेंस क्या है भाई, इसकी भी चर्चा हम लोग थोड़ा सा यहाँ पे करते चलें। अब ये चर्चा करना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि आप में से बहुत सारे बच्चों के मन में ऐसे डाउट या तो अभी आ गए होंगे या पहले कभी आ चुके होंगे या नहीं तो फ्यूचर में आएंगे ही आएंगे, ठीक है। तो ऐसे इन सभी डाउट्स की दवा हम पहले ही आपको दे दें ताकि आपके मन में कोई डाउट जीवित न बचे, ठीक है। सारे डाउट्स को निर्जीव बना दिया जाए, ठीक है, सजीव नहीं रहने दिया जाए। अब देखिए ये tense जो आप बचपन में पढ़ते थे इसमें हम लोग क्या पढ़ते थे, तो ये स्ट्रक्चर पढ़े थे हम लोग, जो अभी हम थोड़ी देर पहले आपको याद करवा रहे थे, अर्थात रिमाइंड करवा रहे थे। तो इस तरीके का स्ट्रक्चर हम लोग पढ़ते थे, याद कीजिए ये या ऐसा कोई भी स्ट्रक्चर सो ऑन जिस किसी भी tense का हो। और टाइम क्या होता है भाई, तो ये तो समझ में आ गया कि इसमें हम लोग क्या पढ़ रहे थे, स्ट्रक्चर पढ़ रहे थे। तो फिर ये क्या है और इसकी ज़रूरत क्या है। अब इसकी ज़रूरत इसलिए है, जैसे हम सब लोग इंसान हैं, मनुष्य हैं, तो मनुष्य का जो शरीर है, मनुष्य दो चीज़ों से मिलकर बना है। एक तो स्थूल शरीर जो पांच ज्ञानेंद्रियों से बना हुआ है, ठीक है, और दूसरा इसके अंदर होती है एक आत्मा। जब तक हमारे आपके शरीर के अंदर आत्मा है तब तक हम लोग जीवित माने जाते हैं, और जैसे ही आत्मा शरीर को छोड़ के बाहर निकल जाती है तो हम ही लोगों को निर्जीव मान लिया जाता है, ठीक है। तो हमारा आपका ये शरीर कैसा हो जाता है, डेड हो जाता है, मृत हो जाता है। बात समझ में आ रही है? ठीक वही कॉन्सेप्ट यहाँ भी काम करता है। ये जो tense है और टाइम है, इन दोनों में भी वही रिलेशन है जो शरीर और आत्मा में है। अब इनके बीच क्या रिलेशन है भाई, तो ये है आपका शरीर, क्या है, ये है शरीर, और ये क्या है, तो आत्मा है। अर्थात मूल चीज क्या है, यही है। बेसिक क्या है, मूल क्या है, फंडामेंटल क्या है, तो यही है। अब tense का, सॉरी, ये टाइम करता क्या है, तो टाइम के अकॉर्डिंग tense डिसाइड होता है। किसी भी सेंटेंस को टाइम के अकॉर्डिंग चेक किया जाता है और चेक करके यही निर्धारित करता है कि उसको कौन से tense में रखना है, ठीक है। फिर ये भेज देता है उसको tense के पास, और tense क्या करते हैं, चूंकि उसका आइडेंटिफिकेशन हो चुका है टाइम के अकॉर्डिंग, टाइम के द्वारा कि इसको इस टाइप के tense में रखना है, तो ये जो tense है उसको उस तरीके का स्ट्रक्चर प्रोवाइड करता है। बात समझ में आई? तो ये थी इनकी कहानी।
तो tense क्या करता है? स्ट्रक्चर प्रोवाइड करता है। और टाइम क्या करता है? सारे डिसीजन लेता है। ठीक है, चलिए अब यहाँ से आगे बढ़ते हैं हम लोग। ये बात तो समझ में आ गई। अब जब tense में हम लोग आते हैं तो tense कितने टाइप के होते हैं? तीन टाइप के होते हैं, ये आप बचपन से जानते हैं, present, past and future. Present, past and future. अब कुल मिला के tense दो ही प्रकार के होते हैं बेसिकली, मूल रूप से tense दो ही प्रकार के होते हैं, प्रेजेंट एंड पास्ट। फ्यूचर जिसकी कल्पना हम लोग करते हैं, फ्यूचर वैसा कुछ होता नहीं है, चूँकि अब हमारा ये बेसिक क्लास है। आप कभी एडवांस क्लास में आइए तो हम आपको सिखाएंगे और प्रूफ करके दिखाएंगे कि जिस फ्यूचर की कल्पना आप करते हैं, कल्पना आप कब कर रहे होते हैं, तो वर्तमान में। ठीक है, तो वर्तमान में कल्पना करेंगे तो वो होगा किस में? प्रेजेंट में। ठीक है, जैसे अभी मैं कल्पना करूं कि दो साल बाद मैं अमेरिका चला जाऊंगा, दो साल बाद आप IT inspector बन चुके होंगे, इनकम टैक्स इंस्पेक्टर बन चुके होंगे, प्रिवेंटिव ऑफिसर बन चुके होंगे। तो कल्पना कब हो रहा है, ये अनुमान कब लगाया जा रहा है? अभी। तो अभी लगा रहे हैं तो ये प्रेजेंट की बात कर रहा है। ठीक है, लेकिन चूंकि रेफरेंस ये फ्यूचर का देता है, इसलिए इसको हम लोगों को बचपन से बताया गया कि ये किसकी बात कर रहा है, ये फ्यूचर की बात कर रहा है। तो फिलहाल बेसिक क्लास है, इसलिए बहुत ज़्यादा एडवांस की तरफ, ऐसे एडवांस की तरफ हम आपको लेकर जाना नहीं पसंद करेंगे जो आपको कंफ्यूज करें। हम आपको उतनी ही बात बताएंगे जिससे आपका क्वेश्चन बन जाए। ठीक है, आपके एग्जाम में पूछे जाने वाले सारे क्वेश्चन स्मूथली, आसानी से आपसे बन जाए, ऐसे उन सारी बातों की चर्चा हम करेंगे। ठीक है, हम आपको ग्रामेरियन नहीं बनाने जा रहे हैं। ठीक है, हम आपको सिर्फ उतनी ही ट्रेनिंग प्रोवाइड करने जा रहे हैं जिससे आपका एग्ज़ाम क्रैक हो जाए, आपका सिलेक्शन हो जाए, आपको नौकरी मिल जाए। नेक्स्ट, तो ये तीन प्रकार के tense हैं, इसको हम सब लोग बचपन से जानते हैं। फिर हम सब लोग ये भी जानते हैं कि तीनों में से जिस किसी भी टाइप में जाते हैं, चाहे प्रेजेंट हो, पास्ट हो, फ्यूचर हो, तीनों के चार चार टाइप होते हैं, indefinite, continuous, perfect and perfect continuous. ठीक है, तो अब हम लोग शुरुआत करते हैं कहाँ से, तो हम लोग चलते हैं प्रेजेंट इंडेफिनिट की तरफ। तो आइए हम लेकर चलते हैं आपको प्रेजेंट इंडेफिनिट की तरफ। ये देखिए प्रेजेंट के जो चारों टाइप हैं, इन सबों का स्ट्रक्चर लिखा हुआ है, तो इन सबों को आपको लिखना चाहिए। या तो ये सारे के सारे आपको याद हों, या नहीं तो फिर आप इन सबों को कॉपी में नोट डाउन करें। अब यहाँ पे थोड़ा सा आपको परेशानी ये हो सकता है कि यहाँ पे टी डब्ल्यू क्या लिखा हुआ है भाई, T W time indicating word, time indicating word. जैसे हम लोग बचपन से पढ़ते आ रहे हैं कि वह दो घंटे से खेल रहा है, ठीक है, दो घंटे से खेल रहा है। कब से खेल रहा है? दो घंटे से, तो दो घंटा क्या होगा? टी डब्ल्यू हो गया। बात समझ में आई? तो इनका फटाफट स्क्रीनशॉट ले लें, इसको आप कॉपी में फ्यूचर में नोट कर लेंगे। अब हम यहाँ से आगे चलते हैं। अब ये रहा पास्ट का स्ट्रक्चर। पास्ट के भी ये चारों टाइप्स हैं, इनका भी स्ट्रक्चर आप लिख लीजिए।
फिर चलते हैं आगे यहाँ से हम लोग फ्यूचर की तरफ। ये फ्यूचर के चारों टाइप्स हैं, इनका भी स्ट्रक्चर यहाँ पे गिवन है। अब एक बात आप नोटिस करें, नोटिस क्या करना चाहिए आपको, तो नोटिस ये करना चाहिए कि यहाँ पे ज़रा ध्यान से देखिए, यहाँ पे इस स्लाइड में ध्यान से देखिए, सिंस फॉर का यूज़ नहीं किया गया है, बल्कि यहाँ पे क्या यूज़ किया गया, फॉर और फ्रॉम का यूज़ किया गया है। जबकि हमारा आपका माइंडसेट बना हुआ है कि कोई भी परफेक्ट कंटिन्यूअस, कोई भी परफेक्ट कंटिन्यूअस हो, परफेक्ट कंटिन्यूअस का मतलब ही हम लोग क्या समझते हैं, तो परफेक्ट कंटिन्यूअस का मतलब हम लोग सीधा समझते हैं कि उसमें टाइम इंडिकेटिंग वर्ड के साथ क्या लगाना है, सिंस या फॉर लगाना है। बट यहाँ पे ध्यान रहे फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूअस में ऐसा नहीं होता, फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूअस में सिंस का यूज़ नहीं होता है, यहाँ पे यूज होता है फॉर और फ्रॉम का। और कभी-कभी आगे चल के हम आपको पढ़ाएंगे कि कभी-कभी फ्यूचर परफेक्ट में भी टाइम इंडिकेटिंग वर्ड का यूज होता है और तब उस केस में उसके साथ हम लोग सिंस और फॉर का यूज़ नहीं करते हैं, इस फॉर और फ्रॉम का यूज़ नहीं करते हैं, बल्कि वहाँ पे यूज़ करते हैं बाई और बिफोर का। किसका? बाई और बिफोर का यूज़ करते हैं। बात समझ में आ रही है? चलिए अब यहाँ से आगे बढ़ते हैं हम लोग। तो अब इनके बाद हम यहाँ से थोड़ा सा और आगे लेकर चलिए आपको। अब ये देखिए, ये जो प्रेजेंट इंडिफिनिट होता है, क्या होता है? प्रेजेंट इंडिफिनिट होता है। तो प्रेजेंट इंडिफिनिट का भी स्ट्रक्चर आपको लिखना चाहिए। प्रेजेंट इंडिफिनिट के भी कितने स्ट्रक्चर होते हैं? छः स्ट्रक्चर होते हैं। तो प्रेजेंट इंडिफिनिट के वो छह स्ट्रक्चर कौन कौन से हैं, आइए सबसे पहले हम लोग इसकी चर्चा करते हैं। देखिए, सेंटेंस यदि पॉजिटिव हो तो इसका स्ट्रक्चर क्या होता है? सब्जेक्ट प्लस वी वन या वी फाइव प्लस ऑब्जेक्ट। ठीक है, सेंटेंस यदि नेगेटिव हो तो क्या होता है? Subject plus do does plus not plus V one plus object, और यहाँ लगाते हैं हम लोग फुल स्टॉप। सेंटेंस यदि इंटरोगेटिव हो बट पॉजिटिव हो, अब ये इंटरोगेटिव क्या होता है भाई? तो इंटरोगेटिव दो प्रकार के होते हैं। कौन कौन से? एक ऐसा इंटरोगेटिव होता है जिसके बिगिनिंग में, जिसके सेंटेंस के स्टार्टिंग में हेल्पिंग वर्ब लगा होता है। दूसरा डब्ल्यू एच इंटरोगेटिव वर्ड होता है। दूसरा डब्ल्यू एच इंटरोगेटिव क्या है भाई? तो ये ऐसा इंटरोगेटिव होता है जिसके सेंटेंस के बिगिनिंग में डब्ल्यू एच इंटरोगेटिव वर्ड लगे होते हैं। अब आपके मन में या आप में से कुछ बच्चों के मन में ख्याल आएगा ये डब्ल्यू एच इंटरोगेटिव वर्ड क्या होता है भाई? ऐसे इंटरोगेटिव वर्ड जिनमें डब्ल्यू और एच का प्रयोग किया गया होता है। जैसे आप बचपन से पढ़ रहे हैं what, when, where, how, etcetera etcetera. बात समझ में आ गई? चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। तो यहाँ पे हम लोग आते हैं हेल्पिंग वर्ब वाले में। यहाँ पे यूज़ करते हैं हम लोग do does plus subject plus V one plus object, यहाँ पे लगाते हैं हम लोग क्वेश्चन मार्क। और यदि डब्ल्यू एच इंटर, यदि सेंटेंस इंटरोगेटिव हो बट नेगेटिव हो तो इसका स्ट्रक्चर होता है do does, do does plus subject plus not, not plus V one plus object, यहाँ फिर से लगाते हैं हम लोग क्वेश्चन मार्क। यदि डब्ल्यू एच इंटरोगेटिव हो, डब्ल्यू एच इंटरोगेटिव हो बट पॉजिटिव हो तो इसका स्ट्रक्चर क्या होता है? इसका स्ट्रक्चर होता है W H interrogative word plus do does plus do does plus subject plus V one plus object, यहाँ लगाते हैं क्वेश्चन मार्क।
सेंटेंस यदि डब्ल्यू एच इंटरोगेटिव हो बट नेगेटिव हो तो इसका स्ट्रक्चर क्या होता है? इसका स्ट्रक्चर होता है W H interrogative word plus do does plus do does plus subject plus not plus V one plus object. यहाँ लगाते हैं क्वेश्चन मार्क। बात समझ में आ गई। आइए अब इन सबों का कुछ एग्जाम्पल होना चाहिए। देखते हैं स्लाइड में कुछ एग्जाम्पल गिवन है क्या। यहाँ देखिए इनके कुछ एग्जाम्पल यहाँ पे प्रेजेंट के अलग अलग टाइप्स के गिवन हैं। तो ये प्रेजेंट इंडिफिनिट का, ये प्रेजेंट कंटिन्यूअस का है, ठीक है। तो इसकी तरफ हम लोग आते हैं थोड़ी देर के बाद। अभी हम लोग चलते हैं प्रेजेंट कंटिन्यूअस में, सॉरी प्रेजेंट इंडिफिनिट में। तो प्रेजेंट इंडिफिनिट में देखिए अब इनका एक एक एग्जाम्पल ले लिया जाए। चलते हम लोग नेक्स्ट पेज में। देखिए जैसे एक एग्जाम्पल है, ही ही प्लेज, ही प्लेज। अब इसका ये क्या था, ये क्या था, तो ये था हमारा पॉजिटिव। ये कैसा सेंटेंस था, तो ये सेंटेंस है पॉजिटिव। कैसा है ये, पॉजिटिव है। अब यदि इसका इंटरो, इसका यदि नेगेटिव बनाना हो तो, तो हम लोग क्या लगाए लिखेंगे, he does not play, he does not play. अब इसका यदि इंटरोगेटिव बनाना हो, इंटरोगेटिव बट पॉजिटिव बनाना हो, तो हम लोग क्या लिखेंगे, हम लोग डज को कर देंगे आगे, डज ही प्ले। अब यहाँ लगा देंगे क्वेश्चन मार्क। यदि इसका नेगेटिव बनाना हो तो, तो इसका नेगेटिव क्या बनेगा, does he not play, does he not play, ठीक है। अब इसका W H interrogative but positive बनाना हो तो, तो क्या करेंगे, तो हम लोग यहाँ पे यूज़ करेंगे डब्ल्यू एच इंटरोगेटिव वर्ड। अब डब्ल्यू एच इंटरोगेटिव वर्ड में आप जिसको यूज़ करना चाहें, जो भी सूटेबल लगे आपको, आप उसका यूज़ कर सकते हैं। जैसे अभी हम यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं व्हेन का, व्हेन डज ही प्ले, वह कब खेलता है, ठीक है। अब यदि डब्ल्यू एच इंटरोगेटिव का नेगेटिव बनाना हो तो क्या करें, तो हम इस बार यहाँ लेते हैं why, why does he not play. तो यही सब हम लोगों ने पढ़ा था बचपन से, ठीक है। अब इनसे आगे निकलते हैं हम लोग, इनके आगे अब हम लोग बात करेंगे ग्रामर के कॉन्सेप्ट की, ठीक है। तो ग्रामर के कॉन्सेप्ट को सीखने के पहले हम थोड़ा सा आपको स्लाइड की तरफ ले चलें और हम आपको यहाँ पे थोड़ा सा रिमाइंड करवाते चले। देखिए इनके tense की यदि हम लोग बात करें तो इनका tense जो हम लोग पिछले क्लास में पहचानना सीखे थे उस कॉन्सेप्ट का यूज़ कर लें। तो ये देखिए, ये तो ये देखिए ये डांस क्या है, ये वर्ब का फिफ्थ फॉर्म है, और चूंकि ये इकलौता वर्ब है इसलिए इसका tense क्या हो गया, प्रेजेंट इंडेफिनिट, प्रेजेंट इंडेफिनिट।
ठीक है। और सिमिलरली आगे भी चलते हैं हम लोग, थोड़ा सा और कुछ पहचानते हैं। ये देखिए, ये इज एम आर आ गया, इज एम आर के अकॉर्डिंग ये क्या हो गया, तो ये हो गया प्रेजेंट। और ये I N G form है, ये वर्ब का फोर्थ फॉर्म है, इसके अकॉर्डिंग ये क्या हो गया, तो ये हो गया कंटिन्यूअस। यहाँ पे देखिए ये हैव, हैव क्या है, तो वर्ब का फर्स्ट फॉर्म है, इसके अकॉर्डिंग ये क्या हो गया, तो ये हो गया प्रेजेंट। अब देखिए हैज़ हैव के साथ ये क्या है, तो ये है वर्ब का थर्ड फॉर्म। वर्ब का थर्ड फॉर्म यदि हैज़ हैव के साथ होता है तो हमने आपको पिछले क्लास में बताया था इसका tense क्या होता है, तो इसका tense होता है परफेक्ट, ठीक है। अब नीचे वाले में देखिए ये हैज़ हैव क्या है, तो ये है वर्ब का फिफ्थ फॉर्म, वर्ब का फिफ्थ फॉर्म है, इसका tense क्या हो गया, ये हो गया प्रेजेंट। अब चूंकि हैज़ हैव के साथ ये क्या है, वर्ब का थर्ड फॉर्म, तो हैज़ हैव के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म आता है तो इसको क्या बोलते हैं हम लोग, इसको बोलते हैं परफेक्ट, यही हमने आपको सिखाया था। और ये स्विमिंग क्या है, तो ये है वर्ब का फोर्थ फॉर्म, वर्ब का फोर्थ फॉर्म है तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, कंटिन्यूअस बोलते हैं। अब इन चारों का हम लोग एक्टिव पैसिव भी चेक कर लें। देखिए हमने आपको पिछले क्लास में बताया था एक्टिव पैसिव का कॉन्सेप्ट क्या है, तो बी ई बी के साथ यदि वर्ब का थर्ड फॉर्म आए तो उसको हम लोग कहते हैं पैसिव, और यदि ये फॉर्मेट नहीं हो तो हम लोग कहते हैं एक्टिव, ठीक है। यही हमने आपको बताया था। इस कड़ी में हमने आपको बताया था कि इस एम आर के साथ यदि वर्ब का थर्ड फॉर्म हो तो उसको हम लोग कहते हैं प्रेजेंट एंड डिफरेंट का पैसिव। यदि वॉज वर्ब के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म हो तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, पास्ट एंड डिफरेंट का पैसिव, ठीक है। और रिमेनिंग बी हो, बिंग हो या बिन हो, उसके साथ यदि वर्ब का थर्ड फॉर्म दिखाई दे तो वो भी होता है पैसिव, ठीक है। चलिए, तो इनमें से किसी में भी हमें बी प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म नहीं दिख रहा है, अर्थात ये सारे के सारे क्या हैं, एक्टिव हैं। तो हमने आपको पिछले क्लास में बताया था, रिमाइंड करवाया था कि बी ई बी के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म आए तो उसको कहते हैं पैसिव, और यदि बी ई बी के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म नहीं हो तो वो हमेशा रहेगा एक्टिव। इसलिए ये सारे के सारे क्या हैं, तो सारे के सारे हो गए एक्टिव। नेक्स्ट यहाँ के बाद आगे लेकर चलते हैं हम आपको। ये देखिए ये है पास्ट एंड डिफरेंट का स्ट्रक्चर। ये देखिए वर्ब का सेकंड फॉर्म तो पास्ट एंड डिफरेंट हो गया। ये देखिए वर्ब का सेकंड फॉर्म तो ये पास्ट हो गया, I N G लगा हुआ है तो ये पास्ट कंटिन्यूअस हो गया। यही हमने आपको पिछले क्लास में बताया था। तो जिस किसी भी बच्चे का छूट गया हो, आप में से जो कोई भी यदि tense का फर्स्ट लेक्चर नहीं देखा हो, प्लीज़ उसको ज़रूर देखिए, उससे आपका जो कॉन्सेप्ट है ज़बरदस्त तरीके से इम्प्रूव करेगा। बहुत इंपॉर्टेंट क्लास था tense का फर्स्ट पार्ट, ठीक है। ये क्या है, तो ये है पास्ट, तो ये हो गया पास्ट, ये वर्ब का थर्ड फॉर्म। तो हैज़ have had के साथ यदि वर्ब का थर्ड फॉर्म आता है तो हम लोग, हमने आपको बताया था उसको क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं परफेक्ट। तो उसके अकॉर्डिंग ये क्या हो गया, पास्ट परफेक्ट, ठीक है। ये पास्ट हो गया, ये परफेक्ट हो गया और ये कंटिन्यूअस हो गया, तो ये पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस, ठीक है। अब यहाँ पे समझने में जिनको असुविधा हो रही हो कि सर कैसे पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस बता दे रहे हैं, एक्टिव पैसिव बता दे रहे हैं, तो इसको कंफर्म करने के लिए, इसको ठीक करने के लिए आप हमारे tense के फर्स्ट लेक्चर को जरूर से देखिए।
अब यहाँ पे देखिए, ये देखिए हमने आपको बताया था शैल विल के साथ यदि वर्ब की फर्स्ट फॉर्म हो और केवल यही दोनों किसी भी सेंटेंस में प्रेजेंट हो तो उसको हम लोग कहेंगे फ्यूचर। फ्यूचर में क्या बोलेंगे? इंडिफरेंट बोलेंगे। तो ये क्या है? फ्यूचर इंडिफरेंट, ठीक है। अब ये देखिए ये शैल विल आ गया, ये वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, तो ये हो गया फ्यूचर, और ये I N G form है तो ये हो गया कंटिन्यूअस। ये देखिए फ्यूचर, फ्यूचर के साथ ये देखिए हैज़ have के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म आ गया तो ये हो गया परफेक्ट, तो ये हो गया फ्यूचर और ये हो गया दोनों मिलके परफेक्ट, ठीक है। फिर ये देखिए फ्यूचर, ये दोनों मिलके परफेक्ट और ये मिलके ये क्या है, तो ये है कंटिन्यूअस। तो ये फ्यूचर और ये दोनों मिलके परफेक्ट और ये अकेले कंटिन्यूअस। अब आप में से किसी को डाउट हो सकता है सर ये इंस्क्राइब क्या होता है? भाई पत्थर पे जो लिखाई होती है उकेरा जाता है, पत्थर को काट के जो नाम वगैरह लिखा जाता है या कोई और चीज़ लिखा जाए उसको कहते हैं इंस्क्रिप्शन। और ये आपके S S C O W S में न जाने कितनी बार पूछा जा चुका है, ठीक है। S S C O W S में न जाने कितनी बार पूछा जा चुका है। चलिए अब यहाँ से थोड़ा सा और आगे लेकर चलते हैं हम आपको। यहाँ पे देखिए ये सारे प्रेजेंट इंडिफरेंट के स्ट्रक्चर थे, हम लोगों ने बेकार ही लिखा, खैर कोई बात नहीं है। और ये प्रेजेंट इंडिफरेंट के ये छः के छः स्ट्रक्चर हैं, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए हमने आपको पिछले क्लास में बताया था कि जो रेगुलर और इरेगुलर वर्ब होता है, ये रेगुलर और इरेगुलर वर्ब होता है, इससे ज़रूर क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और ज़्यादातर क्वेश्चन जो आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं जो टेढ़े मेढ़े होते हैं, जहाँ पे आप मुश्किल में फंसते हुए नजर आते हैं या जहाँ पे आप गलती कर जाते हैं, वो ज़्यादातर केस में इरेगुलर वर्ब होता है, जिसके सेकंड फॉर्म और थर्ड फॉर्म सेम नहीं होते हैं, ठीक है। यहाँ ज़रा देखिए, ये देखिए क्या दिखाई दे रहा है आपको, स्विंग्ड। ये देखिए swing, S W I N G, swing. Swing का मतलब क्या होता है? झूला झूलना। जैसे स्विम होता है, स्विम का मीनिंग क्या होता है? तो स्विम का मीनिंग होता है तैरना, ठीक है। In the same way swing का मीनिंग क्या होता है? झूला झूलना। अब देखिए स्विंग का स्विंग्ड बना दिया गया, लिखा हुआ है आपको यहाँ पे स्विंग्ड, और आपको बहुत सही लगता है। आप में से बहुत सारे बच्चों को लगेगा कि ये क्वेश्चन बिल्कुल सही है, और आप देख सकते हैं ये क्वेश्चन कब पूछा गया, तो आपके S S C C H S L 2020 का क्वेश्चन है। ये वही एग्जाम है जो 2021 में कंडक्ट हुआ था, ठीक है। अब जरा देखिए हम आपको पीछे स्लाइड में लेकर चलें और हम आपको दिखाते चले कि ये वाला हमने आपको फॉर्म्स ऑफ वर्ब में पहले ही पढ़ा रखा है। ये देखिए यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है स्विंग, स्वंग, स्वंग, ठीक है। अब इसके बारे में भी हमने आपको पिछले क्लास में ही बताया था। क्या बताया था भाई? तो हमने आपको बताया था कि यदि वर्ब का सेकंड फॉर्म और थर्ड फॉर्म सेम हो, वर्ब का सेकंड फॉर्म और थर्ड फॉर्म सेम हो, तो कई बार आपको पहचानने में दिक्कत आती है। कैसे पहचाने कि कभी ये सेकंड फॉर्म हो जाता है, कभी ये थर्ड फॉर्म हो जाता है। तो इसके रिगार्डिंग हमने आपको बताया था कि इसको कैसे पहचानेंगे। कैसे पहचानेंगे भाई? तो इसके रेफरेंस में हमने आपको बताया था कि यदि वर्ब का सेकंड फॉर्म हो, वर्ब का थर्ड फॉर्म हो, तो यदि ऐसा कोई भी वर्ब, ऐसा कोई भी वर्ब जिसका सेकंड फॉर्म और थर्ड फॉर्म सेम होता है, ये यदि आपको कहीं भी दिखाई पड़े तो आपको जो इसमें कन्फ्यूजन होता है, इससे बचने का तरीका हमने बताया था कि जहाँ कहीं भी ये वर्ब आपको दिखाई पड़े आप चेक कीजिए इसके ठीक पहले कोई हेल्पिंग वर्ब लिखा हुआ है या नहीं। यदि इसके ठीक पहले यहाँ पे कोई हेल्पिंग वर्ब प्रेजेंट नहीं हो इसके ठीक पहले कोई भी हेल्पिंग वर्ब प्रेजेंट नहीं हो तो इसी को हम लोग कहेंगे वर्ब का सेकंड फॉर्म। और यदि इसके ठीक पहले यहाँ पे कोई हेल्पिंग वर्ब हो तो इसी को हम लोग कहेंगे वर्ब का थर्ड फॉर्म। इसको एक बार फिर से हम आपको समझाते चले। देखिए, कहीं भी वर्ब का सेकंड फॉर्म और थर्ड फॉर्म जहाँ पे सेम होता है, यहाँ आपको जब भी कभी कंफ्यूजन हो कैसे पहचाने कि ये वर्ब का सेकंड फॉर्म है या थर्ड फॉर्म है, सेंटेंस में कौन सा फॉर्म यूज़ किया गया है, तो आप सिंपली चेक कीजिए इसके पहले हेल्पिंग वर्ब है या नहीं, हेल्पिंग वर्ब है या नहीं है। ठीक है, तो यदि यहाँ पे हेल्पिंग वर्ब नहीं हो, यदि यहाँ पे हेल्पिंग वर्ब नहीं हो तो इसी को हम लोग मानेंगे वर्ब का सेकंड फॉर्म। अब ये वर्ब का थर्ड फॉर्म नहीं कहलाएगा। लेकिन यदि यहाँ पे हेल्पिंग वर्ब प्रेजेंट हो तो अब यही वर्ब का सेकंड फॉर्म नहीं कहलाएगा, यही कहलाएगा वर्ब का थर्ड फॉर्म। बात समझ में आ रही है? चलिए अब यहाँ से आगे बढ़ते हैं। तो बोर्ड को क्लीन करते हुए हम यहाँ से आगे बढ़ते हैं। इस क्वेश्चन का आंसर हमारा क्या बनेगा? स्विंग का स्वंग। अब देखिए स्वंग वाला आंसर है कहीं पे, स्विंग वाला आंसर कहाँ पे है? ये वाला सेक्शन। तो देखिए आपके एग्जाम में ये जो नो इंप्रूवमेंट का क्वेश्चन पूछा जाता है या कॉमन एरर का क्वेश्चन पूछा जाता है, इसमें दो तरीके से क्वेश्चन और ऑप्शन गिवन होते हैं। पहला कि आपको क्वेश्चन गिवन होता है, अब इसके नीचे जो आपको ऑप्शन गिवन होते हैं, या तो इसके माध्यम से आपसे ये पूछा जाता है कि आप इस इस सेंटेंस का वो सेक्शन पिक कीजिए, सेलेक्ट कीजिए जिसमें ग्रामर की गलती है। दूसरा, यदि ग्रामर की गलती है तो उसका करेक्ट आंसर आपको नीचे गिवन होता है। तो इन दोनों में से किसी एक मोड में आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है। फिलहाल इस क्वेश्चन में क्या था, तो आपको आइडेंटिफाई करना है कि इस सेंटेंस का वो कौन सा सेक्शन है जिसमें ग्रामर की गलती है। तो ये स्विंग वाला सेक्शन में एरर था। स्विंग वाले सेक्शन का ऑप्शन कहाँ पे गिवन है, तो ऑप्शन नंबर डी में गिवन है। तो इस क्वेश्चन का आंसर हमारा क्या बनेगा, ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, इस तरीके से आप CHSL 2020 में पूछे गए एक क्वेश्चन को अब भी बना लिए। ठीक है, तो आपका कॉन्फिडेंस बढ़ना चाहिए कि बिना कुछ पढ़े आप क्वेश्चन को बनाना सीख गए। अब आइए यहाँ से हम लोग कुछ और सीखते चलें। यहाँ से क्या सीखना है हम लोगों को, आइए इसकी चर्चा हम लोग आपको करते चलें। देखिए अब हम लोग सीख रहे हैं प्रेजेंट इंडिफरेंट, और प्रेजेंट इंडिफरेंट को कई तरीकों से, कई कारणों से यूज़ किया जाता है। कई तरीके के सेंटेंस को या कई तरीके के वाक्य को लिखने के लिए, एक्सप्रेस करने के लिए हम लोग यूज़ करते हैं प्रेजेंट इंडिफरेंट। किसका यूज़ करते हैं? प्रेजेंट एंड डिफरेंट का यूज़ करते हैं। ठीक है, बात समझ में आ रही है। तो आइए अब इनको थोड़ा सा हम लोग साथ साथ यहाँ पे सीखते चलें कि क्या है ये हमारा प्रेजेंट एंड डिफरेंट का कॉन्सेप्ट। सबसे पहले और सबसे ज़्यादा जो आप इसके बारे में जानते हैं या हम सब लोग इसके बारे में जानते हैं, वो कॉन्सेप्ट है कि यूनिवर्सल ट्रूथ को एक्सप्रेस करने के लिए हम लोग इसका यूज़ करते हैं। किसको एक्सप्रेस करने के लिए? यूनिवर्सल ट्रूथ को। ठीक है, दूसरा जो सबसे ज़्यादा यूज होता है आपके एग्जाम में वो क्या है, तो वो है नेचर।
नेचर या हैबिट। अब इन सबों की चर्चा हम करेंगे। अब आप यदि किसी ग्रामर के बुक को फॉलो करेंगे, ठीक है, या कुछ टीचर भी आपको पढ़ाते हैं, चूँकि पेज भरना चाहिए, बच्चों का यदि पेज नहीं भरता है तो उनको संतुष्टि नहीं होती। जैसे हम चाहें तो प्रेजेंट इंडिफिनिट को एक शब्द में एक्सप्लेन करके आपके प्रेजेंट इंडिफिनिट से पूछे जाने वाले और पूछे गए सभी क्वेश्चन का आंसर हम लोग आसानी से कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन अब उसके लिए आपका फाउंडेशन ठीक ठाक होना चाहिए, फंडामेंटल कॉन्सेप्ट आपका जो आपका बेसिक्स है वो क्लियर होना चाहिए। बात समझ में आ रही है? और यदि बेसिक आपका अच्छा नहीं हो तो फिर आपको यहाँ पे थोड़ी सी दिक्कत जा सकती है, फिर आपको वो कॉन्सेप्ट समझ में ही नहीं आएगा कि अजी सर क्या बोल रहे थे, ठीक है। तो इसलिए हम लोग चलते हैं अभी बेसिक के अकॉर्डिंग धीरे धीरे आगे की ओर बढ़ते हुए। तो चूंकि पेज आपका भरना चाहिए तो पेज भरवाना भी है, तो उसके लिए आपको टीचर क्या पढ़ाते हैं कि देखो भाई अरिथमेटिकल सम को, अरिथमेटिकल सम को एक्सप्रेस करने के लिए भी इसका यूज किया जाता है। फिर आपको बताया जाता है scientific principle, scientific principles, scientific principles को एक्सप्लेन करने के लिए भी इसका यूज किया जाता है, ठीक है। और इसी तरीके से फिर और बहुत सारे रूल आपको बताए जाते हैं कि ये बताने के लिए भी, वो बताने के लिए भी, सिंपल, सिंपली प्रेजेंट में चल रहे किसी घटना को एक्सप्रेस करने के लिए भी इसका यूज़ करते हैं, और फ्यूचर प्लानिंग को एक्सप्रेस करने के लिए भी इसका यूज़ करते हैं। किसका यूज़ करते हैं? फ्यूचर को एक्सप्रेस करने के लिए भी इसका यूज़ करते हैं। तो फ्यूचर प्लानिंग हो या फ्यूचर का कोई प्लान्ड एक्शन हो, फ्यूचर प्लान्ड एक्शन, इसको बताने के लिए भी इसका यूज़ किया जाता है। और इस तरीके की न जाने कितनी कितनी बातें आपको बताई जाती है, ठीक है। बात समझ में आ रहा है। न्यूज़पेपर के हेडलाइंस को एक्सप्रेस करने के लिए इसका यूज़ किया जाता है। और फिर इसके बाद इसके आगे आपको टीचर बताते हैं कि देखो हमारे तिलस्म का ये खजाना, जैसे आपने अलिफ लैला कभी देखा होगा, तो अलिफ लैला में जैसे आप देखते थे कि एक सेंट वाली इत्र की बोतल ढक्कन कुछ होती थी ऐसे, जो उसमें मौलवी टाइप के लोग होते थे, तो वो ऐसे खोलते थे और जिन्न प्रकट हो जाता था, हुकुम मेरे आका। बात समझ में आ रही है। तो इन द सेम वे इसके आगे भी आपको कुछ बताया जाता है, हम भी आपको समझाएंगे और इन सब को दो शब्दों में ख़त्म कर देंगे, ठीक है। देखिए कैसे, बात समझिए। यूनिवर्सल ट्रूथ क्या होता है भाई, सबसे पहले आप इसको समझते चलें। तो यूनिवर्सल ट्रूथ का मीनिंग आप बचपन से जानते हैं कि ऐसा कोई भी फैक्ट जो कभी चेंज नहीं करता, जो कभी चेंज नहीं करता, ठीक है। बात समझ में आ रही है। जैसे सूर्य पूरब में उगता है, पश्चिम में डूबता है, पृथ्वी सूर्य के चारों तरफ घूमती है, पृथ्वी गोल है, वगैरह वगैरह, ठीक है। नेचर क्या है भाई?
तो मान लीजिए किसी का नेचर है, किसी को कष्ट देने से, परेशान करने से उसको बड़ी प्रसन्नता मिलती है, खुशी मिलती है, या उसको अच्छा लगता है किसी दूसरे को टॉर्चर करना। हमारे आपके बीच कुछ ऐसे लोग भी होते हैं, ठीक है। तो या तो ऐसा वाला हो। हैबिट क्या होता है? तो हम में से बहुत सारे लोगों का आज के डेट में हैबिट है। क्या हैबिट है भाई? जहाँ देखे पानी पूरी उधर लुढ़क गए, नहीं वाटर बॉल्स, गोलगप्पा, या जहाँ देखे चाइनीज फूड सबसे पहले उधर निकल लिए, ठीक है। लड़के थोड़े बड़े हो जाते हैं, यानी लोग जब थोड़े बड़े हो जाते हैं तो जहाँ बोतल देखे उधर लुढ़क लिए, ठीक है। आगे समझें तो ये क्या है? हैबिट है। जैसे जाड़े के मौसम में चाय कॉफ़ी हम लोग ज़्यादा पीते हैं, ये क्या है? हैबिट है। कुछ लोगों का आदत है रात में रात भर जगे रहेंगे, रात भर मोबाइल चलाते रहेंगे वगैरह वगैरह, तो ये क्या है? हैबिट है। नेचर क्या है? माँ अपने बच्चे को प्यार करती है, ठीक है। सबसे बड़ी माँ कौन है? नेचर। प्रकृति हमारी सबसे बड़ी माँ है, जिसको हम लोग सबसे ज़्यादा प्रभावित करते हैं, ठीक है। फिर भी ये माँ ऐसी माँ है कि हमको आपको माफ़ कर रही है। तो नेचर, नेचर आपको समझ में आ गया, हैबिट आपको समझ में आ गया। इसको दूसरे तरीके से आप समझिए, ऐसा कोई भी फैक्ट, ऐसी कोई भी घटना, ऐसा कोई भी बात जो टाइम के अकॉर्डिंग चेंज नहीं करता, टाइम के अकॉर्डिंग चेंज नहीं करता, उसको हम लोग क्या कहते हैं? तो उसको हम लोग कहते हैं नेचर, ठीक है। बात समझ में आ रही है। इसको एक्सप्रेस करने के लिए हम लोग क्या यूज़ करते हैं? तो हम लोग यूज़ करते हैं प्रेजेंट इन डिफरेंट। और प्रेजेंट इन डिफरेंट का सीधा सा मतलब है वर्ब का फर्स्ट फॉर्म या वर्ब का फिफ्थ फॉर्म या do does plus verb का फर्स्ट फॉर्म, ठीक है। इस बात को आप याद रखिएगा, अभी थोड़ी देर बाद हम आपको लिख के सब बताएंगे भी, फिर क्वेश्चन भी आपसे बनवाएंगे। आगे बढ़ते हैं। इसको दूसरे शब्दों में हम लोग ऐसे समझ सकते हैं कि ऐसी कोई भी घटना जो टाइम के अकॉर्डिंग कभी चेंज नहीं करती। जैसे आपने गाना सुना, एवरग्रीन सॉन्ग है, सौ साल पहले मुझे तुमसे प्यार था, आज भी और कल भी रहेगा, ठीक है। तो इंसान का जन्म ही इन्हीं इसी काम के लिए हुआ है। इंसान जब तक धरती पर रहेगा प्यार मोहब्बत करता रहेगा, ठीक है। चलिए, तो ये क्या है? इंसान का नेचर हो गया। अब अरिथमेटिकल सम क्या है भाई? तो जैसे हम लोग यूज़ करते हैं two plus two equal to क्या होता है? फोर होता है, ठीक है। तो इसको कहते हैं अरिथमेटिकल सम। ये साइंटिफिक प्रिंसिपल्स क्या है? प्रिंसिपल का मतलब स्कूल के प्रिंसिपल साहब नहीं है, स्कूल के जो प्रिंसिपल होते हैं उसमें पी ए एल होता है, ठीक है। और इस पी एल ई का मतलब होता है सिद्धांत, कोई थ्योरी, जैसे रदरफोर्ड का सिद्धांत आपने पढ़ा था, थ्योरी आपने पढ़ा था, ठीक है। अब ये साइंटिफिक क्या है? वैज्ञानिक। अब ये क्या कहता है भाई? तो इसके अकॉर्डिंग हम लोगों ने पढ़ा कि 100 डिग्री सेंटीग्रेड पे पानी क्या होता है? बॉयल होता है। Water boils at 100 degree centigrade. अब ये देखिए, ये फ्यूचर प्लान्ड एक्शन, जैसे मान लीजिए हमारे प्रधानमंत्री मोदी जी हैं, तो मोदी जी मान लीजिए कि कल दिल्ली आने वाले हैं, ठीक है, मान लीजिए कल लखनऊ आने वाले हैं, ठीक है, तो कहीं पे बंगाल जाने वाले हैं, मान लीजिए ममता दीदी के साथ उनकी परसों मीटिंग हो, ठीक है। तो इस प्रकार का सेंटेंस या इस प्रकार के वाक्यों को एक्सप्रेस करने के लिए हम लोग यूज़ करते हैं प्रेजेंट इन डिफरेंट। बात समझ में आ रही है।
अब आपको जो तिलस्म का खजाना समझाया जाता है उनका कॉन्सेप्ट क्या है, आइए अब थोड़ा सा इसकी तरफ हम आपको लेकर चलते हैं। लेकिन उनकी तरफ चलने के पहले हम आपको रिमाइंड करवाते चलें कि प्रेजेंट इंडिफिनिट का सीधा मतलब होता है वर्ब का फर्स्ट फॉर्म या वर्ब का फिफ्थ फॉर्म। वर्ब का फिफ्थ फॉर्म क्या होता है भाई, तो वर्ब का फिफ्थ फॉर्म क्या होता है, इसको हम लोग एक बार फिर से समझते चले। वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में एस या ई एस लगा के हम लोग इसको बनाते हैं वर्ब का फिफ्थ फॉर्म, यही कहलाता है वर्ब का फिफ्थ फॉर्म। ठीक है, अब इसके अलावा यदि सेंटेंस नेगेटिव हो या इंटरोगेटिव हो तो उसमें क्या पूछा जाता है, तो आप देखेंगे उसमें डू या डज का यूज़ किया रहेगा। डू का यूज़ कहाँ करते हैं हम लोग, तो प्लूरल सब्जेक्ट के साथ, डज का यूज़ सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ। इन दोनों के साथ क्या आता है, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म आता है। ये देखिए, ये आपको पढ़ना है डिड, कहाँ पढ़ना है, तो ये पढ़ना है आपको पास्ट में। कहाँ पढ़ना है, पास्ट में। इससे भी बहुत सारे क्वेश्चन आपके एग्जाम में दिखाई पड़ते हैं। डिड के साथ क्या आता है भाई, तो वर्ब का फर्स्ट फॉर्म आता है। ठीक है, फिर आप देखेंगे टू के बाद, टू के बाद वर्ब का कौन सा फॉर्म आता है, तो फर्स्ट फॉर्म आता है। ठीक है, और फिर इसी तरीके से आप देखेंगे बी के बाद क्या आता है, तो बी के बाद वर्ब का थर्ड फॉर्म आता है। ठीक है, बात समझ में आ रही है। तो इन सबों को आपको याद रखना है। अब आप सोचेंगे कि सर पढ़ा रहे थे प्रेजेंट इंडिफिनिट, ये क्या बताने लगे, ठीक है, ये टू बताने लगे, बी बताने लगे, डिड बताने लगे, ये तो पास्ट में पढ़ना था, चर्चा कर रहे थे प्रेजेंट इंडिफिनिट की, ये चले गए पास्ट में। हम इसको सिर्फ और सिर्फ इस उद्देश्य से बता रहे हैं क्योंकि इससे बार-बार आपके SSC exam में क्वेश्चन पूछे जाते हैं और इनको यदि आप याद रखेंगे तो यदि आपसे सेंटेंस का मीनिंग आपको समझ में नहीं आए फिर भी आप उस सेंटेंस का या उस क्वेश्चन का आंसर काफ़ी आसान तरीके से करके निकल जाएंगे। और इसी तरीके से फिर आप आगे देखेंगे कि जो हैज़ हैव होता है पूरा है फैमिली, जिसमें हम लोग पढ़ते हैं हैज़ हैव हैड, ये ज़्यादातर आपको दिखाई देता है। ठीक है, इन तीनों में से जो भी हो इसके साथ क्या यूज़ करेंगे, वर्ब का थर्ड फॉर्म यूज़ करेंगे। ठीक है, चलिए अब यहाँ से आगे चलते हैं तिलस्म के खजाने की तरफ। अब देखिए आपका तिलस्मी खजाना जो है उसमें से आपको बताया जाता है कि यदि किसी सेंटेंस में सेल्डम, यदि किसी सेंटेंस में seldom, regularly, regularly, barely, daily, daily, everyday, everyday, occasionally, occasionally, sometimes, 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 फिर इसी तरीके से इसी प्रकार का कोई भी वर्ड, डेली हो गया, चलिए समटाइम्स भी हो गया। फिर आगे बढ़ते हैं हम लोग सेल्डम के बाद ever, never, always, ऑलवेज एटसेट्रा। ऐसे कोई भी वर्ड आपको यदि कहीं भी दिखाई दे, फ्रिक्वेंटली हो, अब इन सब का मीनिंग हम आपको समझा देते हैं ताकि आपको इसको रटने की कोई ज़रूरत न पड़े। ठीक है, ये सब आपको आसान तरीके से बिना रटे याद हो जाएंगे। ठीक है, अब इन सबों को ज़रा आप ध्यान से देखिए, इनका मीनिंग क्या है। फ्रिक्वेंटली का मतलब क्या होता है? बार बार, जैसे एक बार नहीं बार बार देखो। ठीक है, काला चश्मा बार बार, ये ऑलवेज सदा हमेशा, नेवर कभी नहीं, एवर हमेशा, समटाइम्स कभी कभी, ओकेजनली ये भी कभी कभी, एवरीडे डेली, सेल्डम शायद ही कभी, रेगुलरली मतलब डेली नियमित रूप से, बेयरली शायद ही कभी, न के बराबर डेली। ये सब जरा ध्यान दीजिए, ये क्या बता रहा है। इन सबों का यूज किस चीज़ को बताने के लिए हो रहा है, या तो नेचर को ये एक्सप्रेस करेगा या तो ये आपके हैबिट को एक्सप्रेस करेगा, या तो नेचर को एक्सप्रेस करेगा या तो ये हैबिट को एक्सप्रेस करेगा। अब जरा ध्यान दीजिए, हम कहें कि वह हमेशा झूठ बोलता है, ही ऑलवेज टेल्स लाई। हमेशा मतलब क्या बता रहा है, उसका आदत बता रहा है। वह शायद ही कभी मेरे घर आया होगा, मतलब वो मेरे घर नहीं आता। ठीक है, हम कहें कि वह कभी भी तुमसे मिलने नहीं गया, मतलब ये उसका हैबिट है, अभी तक ये काम हुआ ही नहीं, वो जाता ही नहीं है तुमसे मिलने। ठीक है, फ्रिक्वेंटली मतलब वो तुमसे बार-बार मिलने जाता है। डेली एवरीडे मतलब हर दिन जाता है, नियमित रूप से जाता है। ठीक है, प्रॉपरली जाता है। ये सारे के सारे वर्ड आपको क्या एक्सप्रेस कर रहे हैं, तो या तो नेचर को बता रहा है या तो हैबिट को बता रहा है। बात समझ में आ गई। तो पूरे के पूरे प्रेजेंट इंडिफिनिट का यूज दो ही प्रकार की बातों को बताने के लिए होता है। ऐसी कोई भी घटना जो रेगुलर बेसिस पे बार-बार होती है, बार-बार होती है, अगेन एंड अगेन होती है, अगेन एंड अगेन होती है, या जो टाइम के अकॉर्डिंग चेंज नहीं करता है। जैसे माँ अपने बच्चे से प्यार करती है, हज़ार साल पहले भी, दो हज़ार साल पहले भी, पाँच हज़ार साल पहले भी, जब भी धरती पे कोई भी माँ थी तो उसने अपने बच्चे से प्रेम किया, आज भी करती है और आगे भी जब तक धरती रहेगी हर माँ अपने बच्चे से प्यार करती रहेगी। ठीक है, अब ये अलग बात है कि कुछ एक्सेप्शनल केसेस भी होते हैं। ठीक है, तो उन एक्सेप्शनल केसेस को हम लोग छोड़ दें, क्योंकि धरती पे नालायकों की भी कमी अब नहीं रही, पहले थी अब नहीं रही। ठीक है, बात समझ में आ रही है। तो यहाँ से आगे बढ़ते हैं हम लोग और अब हम आपको सीधा लेकर चलते हैं क्वेश्चन की तरफ। अब हम सीधा लेकर चलते हैं आपको क्वेश्चन की तरफ। यहाँ देखिए, I am sorry but I don't believe what you say. देखिए, क्षमा करना भाई, हम उस बात पे भरोसा नहीं करते जो तुम कहते हो। तो जो तुम कहते हो हम उस पर यकीन नहीं करते, मतलब ये क्या कर रहा है, मेरा हैबिट बता रहा है, नेचर बता रहा है। ठीक है, तो नेचर या हैबिट बता रहा है। तो यहाँ देखिए ये do does आ गया, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, और इसके साथ ये क्या है, बिलीव, यानी ये क्या हो गया, प्रेजेंट इन डेफिनेट। और डू डज के साथ क्या आता है, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म आता है, यानी कि ये वाला पार्ट कैसा है, करेक्ट है। अब ये वाला पार्ट करेक्ट है तो मेरा आंसर क्या बनेगा, नो इंप्रूवमेंट, ठीक है। द रूल्स ऑफ चेस, देखिए चेस का रूल हो, लूडो का रूल हो या किसी भी गेम का रूल हो, उसका जो रूल है वो कभी चेंज नहीं करता, ठीक है। तो वो हमेशा वैसे ही रहेगा। तो इसको बताने के लिए हम लोग यहाँ मेड का यूज़ नहीं करेंगे। अब वन होता कैसा है, सिंगुलर होता है, तो इसके साथ वर्ब कैसा यूज़ करेंगे, सिंगुलर, यानी यहाँ हमको वर्ब कैसा चाहिए, फिफ्थ फॉर्म चाहिए। तो मेड होता है सेकंड फॉर्म, फर्स्ट फॉर्म क्या होता है, मेक, तो फिफ्थ फॉर्म क्या होगा, मेक में सी एस लगा देंगे, ठीक है। अब आ जाइए ऑप्शन ढूंढ लीजिए। यहाँ देखिए सेल भी लगा हुआ है, रॉन्ग हो गया, नो इम्प्रूवमेंट होगा नहीं क्योंकि ये पार्ट गलत है। अब यहाँ देखिए ये मेक, ये क्या है, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म है, ये भी गलत हो गया। ये क्या है, ये वर्ब का फिफ्थ फॉर्म है, ये करेक्ट हो गया। तो इस तरीके से हम आपको यहाँ पे ये सिखा रहे हैं कि यदि आपको सेंटेंस का मीनिंग नहीं भी आता हो, आप यदि सेंटेंस का मीनिंग नहीं, नहीं, नहीं निकाल पा रहे हो एग्जाम में, तो भी आप एग्जाम में पूछे गए ऐसे इन सारे क्वेश्चन का आंसर आसान तरीके से कर सकते हैं। देखिए हम जो ये सारे क्वेश्चन आपको देते हैं, ये मैक्सिमम क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो या तो आपके प्रीवियस ईयर पेपर में पूछे जा चुके हैं या इसी के सिमिलर क्वेश्चन आपके एसएससी एग्जाम में पूछे जाते हैं, चाहे आपका सीजीएल हो या सीएचएसएल हो या एमटीएस हो या स्टेनोग्राफर हो या सीपीओ हो या जीडी हो, एटसेट्रा एटसेट्रा। बात समझ में आ रही है? तो चलिए, हम ऐसा इसलिए भी आपको बताते हैं, आप में से कुछ बच्चों को लगता होगा कि सर सेंटेंस का हिंदी मीनिंग क्यों नहीं बताते हैं भाई। हम ऐसा जानबूझकर इसलिए करते हैं ताकि यदि आप हिंदी मीनिंग नहीं निकाल पाते, और यही समस्या हम सभी बच्चों के साथ कॉमनली होता है। क्या होता है भाई, तो एग्ज़ाम में हमारे आपके ऊपर इतना प्रेशर होता है, इतना टेंशन होता है कि हम लोग उसका मीनिंग नहीं निकाल पाते। तो यदि आप मीनिंग नहीं निकाल पाते तो घबराने की बात बिल्कुल भी नहीं है, ज़रा से भी घबराने की आपको ज़रूरत नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि आप बिना मीनिंग निकाले भी उस सेंटेंस का सही सही आंसर कर पाएंगे। किस तरीके से, जैसे हम बता रहे हैं ऐसे अप्रोच लेंगे तो। ये भी देखिए क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा गया है। यहाँ पे देखिए हमको सेंटेंस से कोई मतलब नहीं है, क्या दिख रहा है, एवरीडे। एवरीडे। अब इंडिया क्या होता है भाई, सिंगुलर होता है, तो यहाँ क्या वर्ब चाहिए, तो एवरीडे लगाए तो हमको चाहिए वर्ब का फिफ्थ फॉर्म। तो विटनेसिंग नहीं होगा, विटनेस में एस एस लगा होना चाहिए। अब आ जाइए जरा ऑप्शन देख लीजिए। सबसे पहले नो इंप्रूवमेंट तो होगा नहीं क्योंकि वो पार्ट गलत है, सेल विल की कोई ज़रूरत नहीं है। अब यहाँ देखिए ये हो सकता है या ये हो सकता है, तो ये विटनेस है, ये वर्ब का फर्स्ट फॉर्म है, ये भी गलत हो गया क्योंकि इंडिया सिंगुलर है, सिंगुलर वर्ब लेगा, ठीक है। अब ये देखिए इंडिया और ये विटनेसेस क्या है, वर्ब का फिफ्थ फॉर्म, तो ये हो गया हमारा आंसर। बात समझ में आ रही है, आप यहाँ पे देख पा रहे हैं बिना सेंटेंस का मीनिंग निकाले भी हम लोग किस तरीके से क्वेश्चन का सही सही आंसर कर पा रहे हैं। अब यहाँ जाइए, फिर कुछ और प्रीवियस ईयर पेपर को हम लोग सॉल्व करते चले।
शी डज नॉट हेजिटेट, ये देखिए whatever her husband does, जो कुछ भी उसके हस्बैंड करते हैं उसको रिपीट करने में, उस काम को करने में वो जरा सा भी संकोच नहीं करती। अर्थात मान लीजिए कि किसी महिला का पति सिगरेट पीता है तो वाइफ भी उसके डब्बे से निकाल के सिगरेट पीना शुरू कर देगी उसके सामने, भाई आप पी रहे हैं तो हम क्यों नहीं पिए, भाई समानता का अधिकार है, भारत है, ठीक है। तो अब क्या करें, यहाँ पे हमारा आंसर क्या होगा, शी डज नॉट हेजिटेट, तो ये वाला पार्ट तो सही है, डू डज के साथ वर्ब का फर्स्ट फॉर्म। अब यहाँ देखिए हस्बैंड कैसे है, सिंगुलर है, तो वर्ब कैसा लेगा, सिंगुलर लेगा, तो ये पार्ट भी करेक्ट है। अर्थात इस क्वेश्चन का आंसर क्या बनेगा, नो इंप्रूवमेंट। अब ये देखिए ये फिल इन द ब्लैंक्स का क्वेश्चन है। ब्लीक का मीनिंग क्या होता है, तो ब्लीक का मीनिंग होता है बैड। अब ये गीक का मीनिंग क्या होता है, गीक का मतलब होता है एक ऐसा व्यक्ति जो समय के साथ अपडेटेड नहीं हो, ठीक है। जैसे जमाना आ गया कोट पैंट पहनने का, या कोई ऐसा जगह है जहाँ पे सब लोग कोट पैंट पहन के जाते हैं, ठीक है, सूट पहन के जाते हैं, और वहाँ पे वो लुंगी पहन के चला जाए, लुंगी डांस करता हुआ, ठीक है, बात समझ में आ रही है। <laughs> तो इस प्रकार के व्यक्ति को हम लोग क्या कहते हैं, गीक कहते हैं। या फिर एक ऐसा व्यक्ति जो कंप्यूटर में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट रखता हो, बाकी दुनिया से उसको कोई मतलब नहीं हो, ऐसे व्यक्ति को भी हम लोग गीक कहते हैं। अब ये मीक का मतलब क्या होता है, शांत, चुप रहने वाला, जो कम बोलता हो, न के बराबर बोलता हो। सीख का मतलब क्या होता है, ढूंढना, चाहना, प्राप्त करना। अब यहाँ देखिए we dash peace in our fast escalating technological career, तो आजकल के करियर में हम लोग क्या ढूंढ रहे हैं भाई, तो पीस ढूंढ रहे हैं, ठीक है, शांति की तलाश कर रहे हैं। तो आंसर क्या मिलेगा, ऑप्शन नंबर ए। ये मीनिंग पर बेस्ड था। अब चूंकि वी होता है प्लूरल, इसलिए हमें चाहिए वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, और सारे के सारे वर्ब के फर्स्ट फॉर्म ही हैं। ये भी वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, ये भी वर्ब का फर्स्ट फॉर्म। अब यदि आपको मीनिंग आता है तो आप फिल कीजिए, अदरवाइज आप बाहर हो जाइए। नेक्स्ट, अब यहाँ देखिए फिर से इस क्वेश्चन में क्या लगा हुआ है, ऑलवेज। ऑलवेज है तो है सब की हमें कोई ज़रूरत नहीं है, और यहाँ पे बिन की हमें कोई ज़रूरत नहीं है। ऑलवेज है तो हमें किसकी ज़रूरत है, वर्ब के फर्स्ट फॉर्म की। अब ये देखिए फर्स्ट फॉर्म या फिफ्थ फॉर्म, ये इट, इट कैसा है, सिंगुलर, तो हमें क्या चाहिए, वर्ब का फिफ्थ फॉर्म चाहिए। तो ये क्या मिला, option number D, is always, ठीक है। देखिए बिना मीनिंग जाने हम लोग बना रहे हैं। ये देखिए study suggest that the women dash better at handling emotion. अब ये देखिए ये महिला का नेचर बता रहा है। एक स्टडी में ये सुझाव दिया गया कि महिलाएं जो हैं, ये देखिए महिला जो है प्लूरल है, वुमेन कैसा है, प्लूरल है, ठीक है। तो अब इसके अकॉर्डिंग तो उसमें सजेशन क्या दिया गया कि महिला जो है पुरुषों की तुलना में इमोशन को हैंडल करने में ज़्यादा बेहतर परफॉर्म करती है, ठीक है। तो ये महिला का क्या नेचर है, तो नेचर को बताने के लिए हम लोग क्या करते हैं, प्रेजेंट इन डिफरेंट का यूज़ करते हैं। प्रेजेंट इन डिफरेंट का यूज़ करेंगे तो यहाँ देखिए सब्जेक्ट हमारा कैसा है, प्लूरल, तो वर्ब कैसा लेगा, प्लूरल, अर्थात हमें क्या चाहिए, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म चाहिए। ये क्या है, वर्ब का ये क्या है वर्ब का सेकंड फॉर्म, गलत हो गया। अब ये, ये क्या था, ये भी सेकंड फॉर्म, ये भी गलत है, तो नो इंप्रूवमेंट कैंसिल हो गया। इस क्या है, ये है वर्ब का फिफ्थ फॉर्म, ये क्या है वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, तो ये भी गलत हो गया। आंसर क्या बना, ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, बात समझ में आ रही है। तो इस तरीके से और इतने ही आसानी से हम लोग ऐसे एग्जाम में पूछे गए सारे क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। यहाँ भी देखिए ऑलवेज लगा हुआ है, तो इसका आंसर आप कर सकते हैं। अब आइए इस क्वेश्चन को हम लोग ज़रा सॉल्व करें। इस क्वेश्चन में ज़रा ध्यान दीजिए क्या लिखा गया, our twenty first century society expects. अब ये देखिए एक्सपेक्ट्स, आशा करता है, यानी कि ये आ गया प्रेजेंट इंडिफरेंट में। ये क्या है भाई, तो ये है वर्ब का फिफ्थ फॉर्म। ठीक है, all relevant information to simply be handling, ये देखिए बी ई बी मिला, तो हमने आपको क्या बताया था, बी ई बी के बाद क्या आता है, वर्ब का थर्ड फॉर्म आता है। तो इस हैंडलिंग वाले सेक्शन में एरर है, जरा चेक कीजिए यहाँ पे ये ऑप्शन नंबर सी। सेंटेंस का मीनिंग क्या है, हमें कोई मतलब नहीं है, सेंटेंस के मीनिंग से हमें कोई मोहब्बत भी नहीं है, बट हमारा क्वेश्चन हर बार बनेगा। अब यहाँ देखिए इस क्वेश्चन में क्या है, यहाँ देखिए इस क्वेश्चन में यहाँ क्या लगा हुआ है, डू डज लगा हुआ है। डू डज के साथ ट्रेवल में सी एस लगेगा क्या, नहीं लगेगा। तो या तो डू डज हो तो डज के साथ क्या आता है, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म आता है, या टू के साथ क्या आता है, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म आता है। दोनों में से कोई भी कॉन्सेप्ट आप यूज़ कर लीजिए, यहाँ ट्रेवल में से हटाना पड़ेगा। तो आंसर क्या बनेगा, आंसर बनेगा ट्रेवल। यहाँ पे करेक्ट आंसर आपको चूज करना था। तो इस तरीके से प्रेजेंट इन डिफरेंट के क्वेश्चन को हम लोग बनाते हैं। यहाँ पे देखिए आपको क्या दिखाई दे रहा है, ये देखिए रेगुलरली। अब रेगुलरली है तो रेगुलरली के साथ वॉचिंग आएगा क्या, नहीं आएगा। इसका जरा सब्जेक्ट देखिए, रेगुलरली के पहले सब्जेक्ट क्या है, तो सब्जेक्ट क्या है, ही। ही क्या है, सिंगुलर, तो वो कैसा लगा, फिफ्थ फॉर्म सिंगुलर। तो ये देखिए watch first form, shall will होगा नहीं, ये होगा नहीं, फिर ये क्या है, फिफ्थ फॉर्म, ये हो गया हमारा आंसर। ठीक है, नेक्स्ट आइए कुछ और क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करें, फिर इसके बाद आगे निकलते हैं हम लोग। ये देखिए प्राइम मिनिस्टर कैसे हैं, सिंगुलर, तो चेयर, चेयर मीटिंग का मतलब होता है एक मीटिंग आयोजित करना, उसका नेतृत्व करना, उसको लीड करना। ठीक है, तो यहाँ पे चूंकि प्राइम मिनिस्टर कैसे हैं, सिंगुलर, तो वर्ब कैसा लेगा, सिंगुलर। तो यहाँ वर्ब कैसा आना चाहिए, वर्ब का फिफ्थ फॉर्म आना चाहिए। ये है कौन सा फॉर्म, तो ये है वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, फर्स्ट फॉर्म है इसलिए क्या हो गया, गलत हो गया। तो अब जरा चेयर वाला ऑप्शन आप चेक कर लीजिए, ये, ये एरर वाला सेक्शन है, इस क्वेश्चन का आंसर बन गया ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, आप देख रहे हैं कि ये आपके SSC CHSL 2020 में पूछा गया क्वेश्चन था, ये वही पेपर था जो 2021 में लिया गया था। ठीक है, अब इस पैटर्न का क्वेश्चन हम लोग पहले बना चुके हैं। अब यहाँ जरा ध्यान दीजिए सेकंड वाले क्वेश्चन में, the company goes to a great length to ensure that employees, अब एम्प्लॉयज़ कैसे हैं, plural, can be मतलब जो कंपनी है वो ये चाह रही है कि उसके जो कर्मचारी लोग हैं, उसमें काम करने वाले जो उसके एम्प्लॉयज़ हैं, वो आराम फील कर सकें अपने वर्किंग एनवायरनमेंट में। मतलब जहाँ पे वो काम करते हैं उस स्थान पे कामकाजी माहौल में वो अपने आप को कंफर्ट फील कर सकें, ईजी फील कर सकें। तो यहाँ पे कैन की कोई ज़रूरत नहीं है। कैन का यूज़ करते हैं एबिलिटी बताने के लिए, तो कर्मचारियों के एबिलिटी की बात नहीं की जा रही है, उनको कंफर्ट प्रोवाइड करने की बात की जा रही है। इसलिए जो अंडरलाइन किया हुआ पार्ट है, जो बोल्ड किया हुआ पार्ट है, वो क्या हो गया, एरर हो गया। तो वो एरर का पार्ट हो गया, तो नो इंप्रूवमेंट कैंसिल हो गया। अब यहाँ पे सजेशन होगा नहीं। अब ये देखिए यहाँ पे सेल will की कोई ज़रूरत नहीं है। अब क्या आएगा, चूंकि एम्प्लॉय था प्लूरल इसलिए वर्ब लेगा प्लूरल, तो आर क्या है, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, आंसर हो गया ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, तो इस तरीके से हम लोग प्रेजेंट इंडिफिनिट में पूछे गए क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो इन क्वेश्चन का आंसर आप करते चलेंगे। कहाँ पे करेंगे इन सारे क्वेश्चन का आंसर आप कहाँ पे करेंगे, तो आप करेंगे यूट्यूब के कमेंट बॉक्स में। ठीक है, कहाँ पे करेंगे, कमेंट बॉक्स में। अब इसके बाद हम लोग पढ़ना शुरू करेंगे धीरे से प्रेजेंट कंटिन्यूअस। तो प्रेजेंट कंटिन्यूअस की तरफ भी हम लोग चलेंगे। यहाँ देखिए continue, this is there is a double digit growth in salaries of vocational jobs now and the trend. अब ट्रेंड कैसा होता है, सिंगुलर, तो उसके साथ वो अब कैसा लेगा, आर तो होगा नहीं, इसलिए ये गलत हो गया। चलिए इसको ज़रा बना लीजिए, चूँकि आपके प्रीवियस ईयर में पूछा गया क्वेश्चन है, बट है काफ़ी आसान। तो आर तो होना नहीं है, अब इज होगा, नो इम्प्रूवमेंट कैंसिल हो गया। ये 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 इन तीनों में से कोई भी हो सकता है। अब ये देखिए, इसको आप याद रखिए, ये जो लाइक है, अनलाइक है, लाइकली है, अनलाइकली है, माने लाइक का कोई भी सिनोनिम्स हो, एंटोनिम्स हो, इसके साथ प्रेपोजिशन यूज होता है टू। यहाँ भी देखिए यूज किया गया है टू। अब जरा ऑप्शन देख लीजिए, यहाँ टू बी तो ये हो गया पैसिव, होगा नहीं, कैंसिल। ये for cancel, option number B. ठीक है, तो इस तरीके से आप देख पा रहे हैं कि कितने आसानी से हम लोग क्वेश्चन को सॉल्व कर रहे हैं। और इसी तरीके का अप्रोच आपको डेवलप करना है और इसी पैटर्न को फॉलो करते हुए आपको अपने एग्जाम में पूछे जाने वाले क्वेश्चन को सॉल्व करना है, एग्जामिनेशन हॉल में बैठ के और अपना खुद का सिलेक्शन करवाना है। ठीक है, तो आज के इस क्लास को हम यहीं पे समाप्त करते हैं, प्रेजेंट इंडिफिनिट को यहीं पे रोकते हैं। प्रेजेंट कंटिन्यूअस के क्लास को हम लोग अगले, अ, tense के पार्ट में कवर करेंगे, क्योंकि इसमें आगे चल के हम लोग को पढ़ना है वर्ब ऑफ परसेप्शन, जिसमें आईएनजी का यूज़ नहीं होता। तो अगला क्लास हमारा बेहद इंपॉर्टेंट है, क्योंकि उस सेक्शन में हम लोग ऐसे कुछ कॉन्सेप्ट को पढ़ेंगे जिसमें आईएनजी का यूज़ नहीं होता है। ठीक है, और इससे जब भी कभी आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो आपसे एरर होता ही होता है। तो ऐसी गलती से बचने के लिए आप देखना ना भूलें हमारे tense के अगले लेक्चर को। ठीक है, आप सबों का बहुत बहुत धन्यवाद, आप सबों का बहुत बहुत आभार। तो आज के इस वीडियो को यहीं पे समाप्त किया जाए। आप सबको नमस्कार, बहुत बहुत धन्यवाद।